श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में छटे भाव में रहेंगे इस दिन आपका व्यापार जॉब जैसे है वैसे चलते रहेंगे किसी तरह का नुकसान तो नहीं होगा लेकिन फायदा भी होने की संभावना कम है निवेश करने के लिए समय जोखिमबरा रहेगा सामान गुम हो जाना या चोरी होने की संभावना ज्यादा है विशेश कर यात्रा के दोरान तो यात्रा के दोरान अपने सामान का विशेश ख्याल रखना पड़ेगा यात्राई इस समय में करना ठीक नहीं रहेगा अगर ज्यादा जरूरत नहीं है तो यात्राई ना करे Married Life में इस दिन तनाव भरी स्थितिया उत्पन हो सकती है शांती बनाए रखे घर परिवार में किसी बात पर मतभेद होने की संभावना रहेगी ग्रहमान खराब तो नहीं है लेकिन अच्छा भी नहीं कहा जा सकता स्थितिया सामान्य बनी रह सकती है अगर आप विदेश में व्यापार या जॉब करते हैं तो आप के लिए समय काफी अच्छा रहेगा विदेश से धन कमाने के लिए भी समय अच्छा रहेगा अगर लव लाइप की बात करें तो लव लाइप के लिए समय सामाने रहेगा किसी को प्रपोस करने के लिए प्यार जताने के लिए समय अनुकुल नहीं है अपने परिवार से शादी के लिए अनुमती लेनी है तो ये दिन ठीक नहीं रहेगा थोड़ा सचेत रहे शांत रहे जीवन को एंजॉय करने की कोशिश करते रहे अगर स्वास्त की बात करें तो स्वास्त के लिए समय अनुकूल नहीं है, कोई बड़ी परिशानी तो नहीं होगी, जो लोग पहले से बीमार हैं उन्हें सेहत का ख्याल रखना होगा, सेहत से सम्बंदी चोटी मोटी परिशानिया इस समय में सता सकती है और इस दिन चंदन्या केसर का तिलक अपने माथे पर ज़रूर लगाए, इस दिन हरे रंका इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज़्यादा चरहेगा